हाय फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल Gharelu nuskhe asardar upay में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको चेहरे के दाग धब्बों को, साथ ही झाइयों को दूर करने का एक आसान सा घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ। इस नुस्खे से आपके चेहरे के दाग धब्बे और झाइयाँ बहुत ही आसानी से दूर हो जाएंगे। इसके अलावा इससे आपकी त्वचा में बहुत अच्छा सा ग्लो आएगा, त्वचा की रंगत में निखार भी आएगा। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल बटन को क्लिक कर ले नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके चेहरे पर झाइयाँ हो जाते हैं, दाग धब्बे हो जाते हैं। इसे दूर करने के लिए आपको सबसे पहले लेना होगा मुल्तानी मिट्टी। मुल्तानी मिट्टी के इस्तेमाल से हमारी त्वचा अच्छे से क्लीन होती है, इससे हमारी त्वचा में ग्लो आता है। साथ ही यह त्वचा की बारीक लाइनों को, झुर्रियों को दूर करने में बहुत ही ज़्यादा असरदार होता है। आपको अपनी आवश्यकता के अनुसार मुल्तानी मिट्टी लेना है। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है दही। दही के इस्तेमाल से हमारी त्वचा साफ सुथरी हो जाती है, चमकदार हो जाती है। साथ ही यह दाग धब्बों को, झाइयों को दूर करने में बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होता है। दही के इस्तेमाल से आपकी त्वचा बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी, त्वचा की बारीक लाइनें दूर होंगी। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है नींबू का रस। नींबू के रस के इस्तेमाल से आपकी त्वचा काफ़ी ग्लोइंग होगी। साथ ही यह नेचुरली ब्लीच करता है, जिससे हमारी त्वचा की रंगत में बहुत ज़्यादा निखार आता है। अब इसमें थोड़ी सी मात्रा में आपको हल्दी इस्तेमाल करना है। हल्दी से त्वचा के दाग धब्बे बहुत ही तेज़ी से दूर होते हैं। साथ ही यह त्वचा को ग्लोइंग भी बनाता है। अच्छी तरह से आपको मिक्स कर लेना है और एक पेस्ट आपको तैयार कर लेना है। अब इस पेस्ट को आपको अपने चेहरे पर लगाना है, साथ ही इसे अपने गर्दन पर भी इस्तेमाल करें। इससे आपकी त्वचा के दाग धब्बे, झाइयाँ बहुत ही आसानी से दूर हो जाएंगे। आपकी त्वचा बिल्कुल टाइट हो जाएगी, झुर्रियाँ और बारीक लाइनें भी इससे दूर हो जाएंगे और आपकी त्वचा में अच्छा सा ग्लो आएगा। इसे हफ्ते में तीन से चार बार इस्तेमाल करें। आप चाहे तो रोज़ाना भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे लगा करके जब तक ये ड्राई ना हो जाए तब तक आप इसे लगाए रखें, फिर नॉर्मल पानी से आप इसे धो लें। इसके कुछ ही इस्तेमाल में आपको बहुत ज़्यादा फ़र्क देखने को मिलेगा। आपकी त्वचा के रंगत के निखार के साथ साथ त्वचा के दाग धब्बे, झाइयाँ, झुर्रियाँ, सारी प्रॉब्लम से छुटकारा पाने का ये नुस्खा बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर जरूर करें। बेल बटन को क्लिक कर लेना वीडियोस को नोटिफिकेशन पाने के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।